अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपका MANZOOR SIR हूँ। सेवन्थ क्लास मैथमेटिक्स में मैं आपका वेलकम करता हूँ। आज हम पेयर्स ऑफ स्ट्रेट लाइंस के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डायग्राम की तरफ आप देखिए, यहाँ पर दो लाइनें हैं, रेड इंक में मैंने बनाई है और एक और लाइन है जो ब्लैक इंक में मैंने बनाई है, इसका नाम है एल और पहली दो लाइनों का नाम रखा है हमने एम और एन। यहाँ पर दो लाइनें हैं एम और एन और एक तीसरी लाइन एल जो इन दोनों लाइनों को क्रॉस करती है। ये क्रॉस करने वाली लाइन को हम ट्रांसवर्सल बोलते हैं। जब भी कोई लाइन दो लाइनों को या दो से ज़्यादा अगर लाइनें यहाँ पे होंगी, अगर कोई एक लाइन इनको क्रॉस करती है दोनों को, तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्सल। ये ट्रांसवर्सल वर्ड याद रखना है। चलिए, अब अगर एक ट्रांसवर्सल है वो दो लाइनों को क्रॉस करती है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे बहुत सारे एंगल बनते हैं। एक एंगल बनता है इस तरह से, ऐसे, इस एंगल का नाम हम रख सकते हैं वन। दूसरा एंगल बनता है इस तरह से, इसका नाम हम रख सकते हैं टू। तीसरा एंगल बनता है नीचे ऐसे, ऐसे, ये वाला एंगल, इसका नाम हम रख सकते हैं थ्री। चौथा एंगल बनता है ऐसे, इसका नाम हम रख सकते हैं फोर, नाम कुछ भी हम रख सकते हैं। यहाँ पर एक और एंगल नीचे बनता है ऐसे, इस तरह से, इसका नाम हम रख सकते हैं फाइव, एंगल फाइव। एक और एंगल बनता है इस तरह से, ऐसे, इसका नाम हम रख सकते हैं सिक्स। एक और एंगल बनता है ऐसे, इसका नाम हम रख सकते हैं सेवन। एक और एंगल बनता है लास्ट में इस तरह से, इसका नाम हम रख सकते हैं एट, एंगल एट। तो यहाँ पे कितने एंगल बनते हैं? आठ। Angle one, angle two, angle three, angle four, angle five, angle six, angle seven, angle eight. तो यहाँ पर आठ एंगल बनते हैं। को क्या क्या? Angle one comma angle two, ऐसे हम लिखते हैं एंगल, ऐसे एंगल थोड़ा बनाते हैं, angle three, angle four, angle five, angle six, angle seven, angle eight. तो ये आठ एंगल यहाँ पर बनते हैं। अब हमें सीखना है कि corresponding एंगल क्या होते हैं, corresponding एंगल किन को बोलते हैं। Corresponding angles, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एंगल वन अगर हम देखेंगे, <clears throat> एंगल वन जो है वो पहली लाइन एम के ऊपर बनता है। नीचे अगर हम एंगल फाइव देखेंगे वो भी लाइन एन के ऊपर बनता है। और एंगल वन जो है वो ट्रांसवर्सल के राइट साइड में बनता है, एंगल फाइव भी ट्रांसवर्सल के राइट साइड में बनता है। तो इनकी देखो पोजीशन सेम है, एंगल वन भी ट्रांसवर्सल के राइट साइड में है, एंगल फाइव भी ट्रांसवर्सल के राइट साइड में है। एंगल वन भी पहली लाइन के ऊपर है, एंगल फाइव भी एन एन लाइन के ऊपर है। तो लगभग इनकी पोजीशन देखो सेम है। तो जिस तरह से एंगल वन बनता है उसी तरह से एंगल फाइव बनता है। तो इस एंगल वन, एंगल वन और एंगल फाइव को हम बोलते हैं पेयर। ये एक पेयर है, पेयर ऑफ corresponding, ये पेयर ऑफ corresponding angles, ये एक पेयर है। इस तरह आप देखिए यहाँ पर एंगल टू ये भी लाइन के ऊपर है, नीचे एंगल सिक्स भी एन लाइन के ऊपर है, लेकिन दोनों आप देखो ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में बनते हैं। एंगल टू ऊपर है, एंगल सिक्स भी लाइन के ऊपर है, लेकिन दोनों ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में है। तो इस एंगल टू और एंगल सिक्स को भी हम बोलते हैं ये एक, ये एक और जोड़ा है, ये एक और जोड़ा है, एंगल टू और एंगल सिक्स, ये भी एक, ये भी एक पेयर है, इसको भी हम कहेंगे पेयर ऑफ corresponding angles. इसी तरह यहाँ पर देखिए डायग्राम में एंगल थ्री वो लाइन के नीचे, एम लाइन के नीचे बनता है, एंगल सेवन एन लाइन के नीचे बनता है, और दोनों देखो ट्रांसवर्सल के राइट साइड में है। तो यहाँ पर हम एंगल थ्री और एंगल सेवन को भी बोलेंगे ये भी एक पेयर है, एक और पेयर। ये अलग अलग जोड़े हैं, एंगल वन एंगल फाइव ये एक जोड़ा है, एंगल टू एंगल सिक्स ये दूसरा जोड़ा है, जोड़ा pair, angle three angle seven तीसरा जोड़ा है, और चौथा देखो यहाँ एंगल फोर और angle eight, angle four line के नीचे है, एंगल एट भी लाइन के नीचे है। तो एंगल फोर ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में है, एंगल एट भी ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में है, तो इनकी पोजीशन सेम है, तो इसको इनको भी हम कहेंगे corresponding angles, pair of corresponding angles. Corresponding मतलब होता है जिनकी पोजीशन सेम होती है। अगर आप दो बच्चे एक जगह खड़े होंगे तो एक बच्चे की राइट आर्म दूसरे बच्चे की राइट आर्म, इनको हम बोलेंगे corresponding आर्म्स। एक बच्चे की लेफ्ट आर्म दूसरे बच्चे की लेफ्ट आर्म, इनको हम बोलेंगे corresponding, यानी पोजीशन सेम है, लेफ्ट लेफ्ट। तो यहाँ पर भी देखिए फोर और एट की लगभग पोजीशन सेम है, फोर लाइन के नीचे है, एट भी लाइन के नीचे है, फोर ट्रांसवर्सल के लेफ्ट में है, एट भी ट्रांसवर्सल के लेफ्ट में है, इसीलिए हम बोलेंगे फोर और एट और एक जोड़ा है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए चार जोड़े हैं corresponding angles का। अच्छा, इस तरह इसके बाद हमें पढ़ना है alternate angle.
alternate, इनको हम बोलते हैं alternate interior angles, alternate interior angles. Alternate interior angle इस तरह से हमें समझना है कि यहाँ पर देखिए एंगल थ्री वो ट्रांसवर्सल के राइट साइड में है लेकिन पहली लाइन के नीचे है। यहाँ पर देखो एंगल सिक्स वो ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में है और एन लाइन के ऊपर। यहाँ पर देखो एंगल सिक्स ऊपर लाइन के ऊपर बनता है लेकिन थ्री नीचे, ऊपर नीचे। एंगल थ्री बनता है राइट साइड में ट्रांसवर्सल के और एंगल सिक्स बनता है लेफ्ट साइड में, राइट लेफ्ट, यहाँ नीचे यहाँ ऊपर। तो यहाँ उल्टा उल-, होता है, corresponding में उल्टा नहीं होता, वहाँ पोजीशन सेम होती है। ऑल्टरनेट में उल्टा होता है, ये राइट साइड में है, ये लेफ्ट साइड में है, ये नीचे है, ये ऊपर है। तो ऐसे एंगलों को हम बोलते हैं alternate angles. एंगल थ्री और एंगल सिक्स, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल थ्री और एंगल सिक्स जो है ये एक पेयर है, इसको हम बोलते हैं pair of alternate, pair of alternate interior angles. ये एक जोड़ा है, एक जोड़ा एंगल थ्री और एंगल सिक्स। इसी तरह अगर आप देखोगे फोर और फाइव, फोर पहली लाइन के नीचे है यहाँ, लेकिन एंगल फाइव ऊपर है लाइन के ऊपर। अच्छा, फोर बनता है ट्रांसवर्सल के लेफ्ट में, फाइव बनता है ट्रांसवर्सल के राइट में, तो इनको भी हम बोलेंगे alternate angles. ये दूसरा जोड़ा है एंगल फोर और एंगल फाइव, ये दूसरा जोड़ा है पेयर ऑफ alternate angles. तो ये alternate एंगलों के यहाँ पे दो जोड़े हैं, एक जोड़ा है एंगल थ्री एंगल सिक्स, दूसरा जोड़ा है एंगल फोर एंगल फाइव। अब इन पेयर ऑफ, uh, corresponding angles और alternate एंगल के बारे में एक बात है, इफ अगर लाइन एम और एन, यहाँ पर ये लाइनें जो हैं अगर ये पैरेलल हैं, इफ एम ऐसे हम लिखते हैं, पैरेलल का मतलब होता है कि अगर हम इनको कितना भी बढ़ाएंगे ये आपस में नहीं मिल, मिलेंगे, इनकी हर जगह इनका फासला सेम होगा, डिस्टेंस, ये कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। अगर ये दो लाइनें पैरेलल हैं तब एक बात याद रखनी है कि ऊपर में जो हमने ये corresponding एंगलों के जो जोड़े बताए, जोड़े, तब ये बराबर होते हैं। इसी तरह जो हमने alternate एंगल के जो जोड़े हमने बताए ये भी फिर बराबर होते हैं, लेकिन शर्त है कि पहले एम लाइन एन लाइन को पैरेलल होनी चाहिए, पैरेलल। तो if M line is parallel to N then तब हमें याद रखना है, तब क्या होता है, तब एंगल वन एंगल फाइव के बराबर होता है, एंगल टू एंगल सिक्स के बराबर होता है, एंगल थ्री यहाँ पर ये एंगल थ्री जो है ये एंगल सेवन के बराबर होता है, और एंगल फोर जो है वो एंगल एट के बराबर होता है। इसी तरह जो हमने ये अल्टरनेट एंगल बताए, एंगल थ्री एंगल सिक्स के बराबर होता है और एंगल फोर एंगल फाइव, यानी कि corresponding एंगलों के जो जोड़े होते हैं वो बराबर होते हैं और अल्टरनेट एंगलों के जो जोड़े होते हैं वो भी बराबर होते हैं। तो इतना आप याद रखेंगे। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपका MANZOOR SIR हूँ। इससे पहले हमने corresponding ट्रांसवर्सल, corresponding एंगल और alternate एंगल के बारे में हमने पढ़ा। हमने पढ़ा कि अगर दो लाइनें पैरेलल होती हैं तब ये corresponding एंगल जो हैं ये बराबर होते हैं। इसी तरह alternate एंगल भी आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, let us do example है कि यहाँ पर आपको ये डायग्राम देखिए, यहाँ पर एक एंगल, यहाँ पर आपको एंगल टू जिसको हम आम तौर पर नाम रखते हैं, इसका, इसकी मेजरमेंट दी गई है 110 डिग्री। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें एंगल वन निकालना है, ये एंगल थ्री आपको निकालना है, एंगल फोर निकालना है, एंगल फाइव निकालना है, एंगल सिक्स, ये सारे एंगल आपको निकालने हैं। खाली आपको एक एंगल दिया गया है एंगल वन। देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने इससे पहले पढ़ा है, एक पॉइंट हमने पढ़ा है कि अगर एक ही लाइन पे दो एंगल बनते हैं तो उनको हम लीनियर पेयर बोलते हैं, उनका सम 180 होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल वन प्लस 110 डिग्री जो है इसका टोटल 180 है। लीनियर पेयर जो आपने पढ़ा इससे पहले, अगर एक ही लाइन पर दो एंगल बनते हैं उनका टोटल होता है 180। तो angle one plus 110 is equal to 180। यहाँ पर एंगल वन को हम अपनी जगह रखेंगे, 110 को आपको यहाँ माइनस में लेना है, इस इज इक्वल टू के इस साइड में, तो ये बन जाएगा 180 माइनस 110। 180 में से 110 आप सब्ट्रैक्ट कीजिए तो वहाँ पे आप 70 डिग्री निकलेगा। तो इस तरह से हम कहेंगे कि एंगल 170। तो ये एंगल वन का आंसर हमने निकाला, एंगल वन क्या है 70। अब इसके बाद देखिए क्या है, हमने एक और चीज़ पढ़ी है इससे पहले, ऐसे अगर कहीं पर भी दो लाइनें अगर ऐसे क्रॉस करती हैं तो अपोजिट में जो दो एंगल बनते हैं इनको हम बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ये हमेशा बराबर होते हैं। इस तरह से यहाँ और इस तरह से अगर दो एंगल बनते हैं अपोजिट में, ये भी बराबर होते हैं। तो यहाँ इस डायग्राम में हम कह सकते हैं कि ऐसे दो लाइनें क्रॉस करती हैं, ऐसे एल और एम, तो यहाँ अपोजिट, अपोजिट में जो एंगल बनते हैं ये बराबर होंगे। मतलब अगर ये 110 है तो एंगल फोर भी 110 होगा। अच्छा, एंगल वन अभी आपने निकाला 70, तो एंगल थ्री भी 70 होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एंगल वन जो है वो एंगल थ्री के बराबर है। इसी तरह एंगल या उल्टा में लिखूँगा एंगल थ्री जो है वो एंगल वन के बराबर है, एंगल फोर जो है वो वन हंड्रेड टेन के बराबर होगा। इन दोनों को हम ब्रैकेट में लिखेंगे, ये वर्टिकली इनको हम बोलते हैं, ये वर्टिकली अपोजिट अपोजिट एंगल्स इनको हम बोलते हैं। तो इसलिए हम लिखेंगे that implies angle three is equal to angle one, हम बोलते हैं ना angle three is equal to one, one हमने अभी अभी निकाला सेवेंटी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे angle three is equal to seventy. इस तरह angle four one hundred ten, angle four सीधे वन हंड्रेड टेन है। तो इस तरह से हमने एंगल थ्री भी निकाला, एंगल फोर भी निकाला, वन इससे पहले निकाला, टू ऑलरेडी दिया हुआ था। अब क्या बचता है, अब बचता है फाइव सिक्स सेवन एट। अब देखो ये भी सिंपल है, corresponding एंगल हमने पढ़े पढ़े, चूँकि हमें स्टार्ट में बताया गया है कि एम लाइन एन लाइन के पैरेलल है, यानी ये दो लाइनें पैरेलल हैं, तो इसलिए तो यहाँ पर हम लिखेंगे सिंस, चूँकि एम लाइन एन लाइन के साथ पैरेलल है, देयरफॉर हमने पिछले लेसन में पढ़ा था कि corresponding एंगल बराबर होते हैं, यानी कि एंगल फाइव एंगल वन के बराबर होता है, एंगल फाइव एंगल वन के बराबर होता है। लेकिन एंगल वन हमने पहले ही अभी ऊपर में निकाला है ना सेवेंटी, तो यहाँ एंगल वन की जगह लिखो सेवेंटी। तो इस तरह से हम क्या बोल सकते हैं कि angle five is equal to angle one is equal to seventy, यानी ये दोनों सेवेंटी होंगे। इसी तरह एंगल सिक्स जो है ये वन हंड्रेड टेन के बराबर होगा, ये भी corresponding angles हैं, angle six is equal to one hundred ten. इसी तरह हम कह सकते हैं कि एंगल एट एंगल फोर के बराबर है, angle eight is equal to angle four, क्यों? ये भी corresponding एंगल है, एंगल फोर नीचे बनता है, एंगल एट नीचे लाइन के बनता है। तो एंगल फोर चूंकि ऑलरेडी अभी ऊपर में हमने निकाला वन हंड्रेड टेन, तो यहाँ एंगल फोर की जगह लिखो वन हंड्रेड टेन। इस तरह से हम कह सकते हैं कि एंगल एट जो है वो एंगल फोर के बराबर है, ये दोनों वन हंड्रेड टेन होंगे। अब इसके बाद हमें निकालना है angle seven, angle seven, angle seven angle three के बराबर होगा, ये भी corresponding angles हैं, एंगल सेवन एंगल थ्री के बराबर होगा। चूँकि एंगल थ्री अभी हमने निकाला है सेवेंटी ऊपर में ये, तो इसकी जगह हम लिखेंगे सेवेंटी। तो इस तरह से एंगल थ्री और एंगल सेवन सेवेंटी है। तो इस तरह से देखो हमने सारे एंगल निकाले। अगर हम सम अप में लिखेंगे, एंगल वन हमने निकाला सेवेंटी, एंगल टू ऑलरेडी 110 था, वो वहीं से दिया गया था। एंगल थ्री एंगल थ्री अभी यहाँ पे ऊपर में आपने निकाला यहाँ पे 70 angle three seventy angle four angle four आपने कहाँ पर निकाला? एंगल फोर आपने यहाँ पर निकाला। टेन, वन हंड्रेड टेन, ये फाइनल में आपको आंसर लिखना है। एंगल फाइव एंगल फाइव अभी यहाँ पर आपने निकाला seventy. Angle six angle six यहाँ पर आपने निकाला one hundred ten. Angle seven अभी यहाँ पर हमने निकाला सेवेंटी। और एंगल एट अभी यहाँ पे हमने निकाला वन हंड्रेड टेन। तो इस तरह से हमने सारे इस डायग्राम में सारे एंगल हमने निकाले। हमें खाली एक एंगल दिया गया था। ये एक टेक्निक सीखनी है आपको कि अगर यहाँ पर खाली एक एंगल आपको मालूम है, हम सारे एंगल निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हमने ये सारे एंगल निकाले। तो ये एक एग्जाम्पल थी आपको असाइनमेंट के तौर पर लेट अस डू. अल्लाह हाफिज़।